हेलो दोस्तों good morning welcome back to our new blog तो दोस्तों फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल उत्तराखंड की शान और उत्तराखंड की बेटी कहें या बहू कहें, हिनू ब्लॉगर को बहुत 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 ढेर सारी शुभकामनाएँ उनको और उनके छोटे बेबी को। जैसे कि आप सबको पता है, हाल ही में मतलब कहें परसों हिनू ने एक बेबी को जन्म दिया है, लेकिन उन्होंने अभी शो नहीं किया है कि उनका बेबी बॉय है कि बेबी गर्ल है। मुझे लगता है वो नामकरण तक तो ऑब्वियसली वेट कराएँगे, जैसे उन्होंने अपनी देवरानी के टाइम पे किया था। तो हिनू हाँ, हम आपके फ़ैन हैं, बहुत बहुत बड़े वाले फ़ैन हैं। तो हमें इतनी खुशी हुई, हम लोग इतना खुश थे जब आपकी डिलीवरी हुई जब मतलब जब से आप प्रेग्नेंट थी तब से ही खुश थे, लेकिन जब आपने अच्छी तरह से जितना हमने एक्सेप्ट नहीं किया था उससे कहीं ज़्यादा अच्छे से आपने मतलब फुल कॉन्फिडेंस के साथ एक बच्चे को जन्म दिया, जैसे कि आपने अपने ब्लॉग में बताया है। तो हमें बहुत ज़्यादा खुशी हुई, इसलिए आपको हम बधाई देने से नहीं रोक पाए अपने आप को। तो मुझे अपने ब्लॉग में ये बताना पड़ा कि हम लोग कितने ज़्यादा खुश और कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं आपके आपके बच्चे के बारे में जानने के लिए। तो हिनू मुझे एक ना सपना आया था, जिस दिन आपका बेबी हुआ उस दिन मेरे को सपना आया था कि अब हालाँकि हम लोग दिन भर आपका ब्लॉग देखते रहते हैं तो कहते हैं ना कि जमा लहरे ऐसे पहाड़ी में हमको बोलते हैं, क्या सपना देखा जो दिन में देखा रात को ऐसे ही देख लिया। तो उस दिन जिस दिन आपका बेबी हुआ था मेरे को सपना आया कि आपका बेटा हुआ है। तो ऑलमोस्ट मेरे सभी सपने सच हुए हैं आज तक, लेकिन अब ये तभी पता चलेगा कि जब आप शो करेंगे कि बेटी है या बेटा है, वो तो तभी पता चलेगा। लेकिन जो मेरी जो मेरी गट फीलिंग बोल रही है ना कि बेटा, जैसे मेरे को सपना आया था बेटा है तो बेटा ही होगा ऑब्वियसली, लेकिन देखो अब इतना भी नहीं कह सकते हो, बाद में आप बता देना। तो आज आज मतलब इतना एक्साइटेड थे आज, मतलब ना हम लोग अभी अभी हम लोग ब्लॉग बना रहे हैं, हम तो नए नए हैं ब्लॉगिंग करने में, लेकिन आपके आपके ब्लॉग देख के हम इतना इंस्पायर्ड हो गए कि हमारा भी मन करा कि हम भी ब्लॉग बनाते हैं। मतलब जब आप हम आपको देखते होते थे ना, बहुत अच्छा लगता होता था हमको कि यार ये ऐसे बोल रहे हैं, मतलब अपने उत्तराखंड की संस्कृति को ऐसे बता रहे हैं और अपने पहाड़ों के बारे में इतना मतलब इतने विस्तार से बता रहे हैं कि सबके दिल को छू रहा है वो। तो जैसे कि हमारे दिल को भी छुआ है ना। तो वैसे तो मैं रहती पंजाब में हूँ, लेकिन मेरा मायका ससुराल दोनों, मायका तो मेरा बिंदु खत्ता में है, ससुराल मेरा भी पहाड़ में ही है। अभी हम ये सोचो कि हम लोग पंजाब में भी, पंजाब में हैं तो यहाँ से भी आपका ब्लॉग देख रहे हैं, क्योंकि आप उत्तराखंड की शान हो तो देखेंगे ही। आप ही से इंस्पायर्ड होके हम लोगों ने भी ब्लॉग बनाना स्टार्ट करा, लेकिन आपकी बराबरी तो अभी हम कर नहीं सकते क्योंकि आपके ब्लॉग्स इतने अच्छे होते हैं, आप पूरी प्रकृति मतलब आप रहते ही वहाँ पे हो तो वो ही दिखाओगे तो मतलब इतना अच्छे से, इतने विस्तार से दिखाती हो कि मज़ा ही आ जाता है। मतलब पूरी दिहाड़ी मतलब सारा दिन निकल जाता है आपके वीडियोस, आपकी, फिर उसके बाद आपकी देवरानी के जितने भी आपके रिलेटिव हैं, सभी लोग ब्लॉग बनाते हैं और हम लोग आपकी वजह से उन लोगों को भी देख पाते हैं, क्योंकि सबसे पहले आपका ही देखा था, फिर आपकी देवरानी का देखा था, फिर आपके रिलेटिव हैं कुछ, उनका देखा था। तो बहुत ज़्यादा हम लोग खुश हैं और जैसे आपके ब्लॉग देख देख के हम लोग मतलब इतना इंस्पायर हो गए ना, जैसे कि आप लोग देवरानी और जिठानी बहुत अच्छा बॉन्ड शेयर करते हो। ऐसे ही मेरी भी एक जिठानी है जिसको मैं प्यार से मोटी बुद्धि बोलती हूँ, वो अभी मेरे सामने है। आजा मोटी बुद्धि। तो हम लोग भी ऐसी बॉन्ड शेयर करते हैं। आजा। ऐसी बॉन्ड शेयर करते हैं। ये है मेरी जिठानी, प्यार से मोटी बुद्धि में इसको बुलाती हूँ। मेरे शॉर्ट वीडियो में आपने देखा होगा। तो जैसे आप लोग करते हो, आप ही से इंस्पायर्ड होके मतलब कुछ अच्छा सीखना है ना। <coughs> सॉरी, तो आपसे एक पॉजिटिव मैसेज भी जाता है लोगों को कि आप लोग अपनी फैमिली में इतना अच्छा बॉन्ड शेयर करते हो, अपने इन लॉज के साथ आप इतने अच्छे से रहते हो। तो ये एक समाज के लिए हमारे ना बहुत ही अच्छा मैसेज है, क्योंकि अभी प्रेजेंट में तो ये बहुत कम ऐसे केसेस देखने को मिलते हैं, लेकिन आप जो शेयर करती हो बहुत ही अच्छी बात है। इसलिए हम लोग आपको इसलिए भी बहुत ज्यादा पसंद करते हैं आपको कि हाँ हम लोग भी कुछ अच्छा सीखें और अच्छा ही अच्छी सोच आगे हो, आगे बढ़ें, ऐसे ही हम लोग भी आपसे सीखते हैं। तो हम एक एक फैन होने के नाते ना, क्योंकि हम लोग को इतनी खुशी हुई कि जब आपका बेबी हुआ बहुत ज्यादा खुशी हुई, जब फर्स्ट आपने रिलीज किया कि हाँ मतलब डिलीवरी हो गई है, हम लोग तो एकदम से जैसे नोटिफिकेशन आती है इतना एक्साइटेड होके देखने लगे। फिर बाद में आपने बताया नहीं गर्ल बॉय, तो थोड़ा सा मायूस जरूर थे, लेकिन जो मेरा सपना है भाई, मैं तो अपने सपने को मान के चल रही हूँ, उसी के अकॉर्डिंग मैंने ये वीडियो बनाया है, ये ब्लॉग बनाया है छोटा सा। तो हीनू बहुत ज्यादा एक्साइटेड है। और पता है सबसे पहले जो जब आप अपने घर से आ रही थी हल्द्वानी के लिए, हल्द्वानी मतलब बिंदु खत्ता ही मेरा मायका भी है, हल्द्वानी में आते जाते रहती हूँ मार्केट। तो अफसोस की अगर मैं वहाँ पे होती तो आपसे मिलने जरूर जरूर आपसे मिलने आती, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। अगर जब आप घर से आ रही थी ना अपने घर से, आ, तो आप नमन के लिए इतना, उनके बेटे नमन के लिए इतना रो रहे थे और मतलब इतना अच्छा वो शेयर कर रहे थे और रो रहे थे। तो कहीं ना कहीं जो होता है ना कि इमोशंस दिल से कनेक्ट कनेक्ट हो जाते हैं तो ऑब्वियसली बंदा इमोशनल हो ही जाता है। तो हम लोग भी थोड़ा बहुत इमोशनल हो गए थे, लेकिन फिर हमने समझाया कि यार जो दिल से कनेक्ट होता है ना, वो ही इमोशनल होता है, ठीक है? जो हम लोग तो आपको जब से देख रहे हैं, मैंने आपकी पहली वीडियो देखी थी जब आपने अपने शादी में आई थिंक डांस किया था, वो वीडियो मैंने सबसे पहले, मेरे पास जो वीडियो थी वो मैंने आपका सबसे पहले देखा और उसी दिन मैंने सब्सक्राइब किया। मैं आपकी बहुत बड़ी वाली फ़ैन बन गई थी। और जो भी हमारे उत्तराखंड से हम लोग तो अब उत्तराखंड को तो हर कोई सपोर्ट करेगा क्योंकि हम खुद उत्तराखंड के हैं तो तो बहुत ज़्यादा मतलब आपको देखने लग गए धीरे धीरे धीरे। मतलब आपकी वीडियोस इतनी अच्छी होती थी, सबसे अच्छा तो हमको आपका बोलने का एटीट्यूड लगता है। बहुत मतलब बहुत अच्छा बोलती है, ऐसा लगता है बहुत इनोसेंट है आप। मतलब होता है ना जब भी आप बोलते हो इनोसेंट दिखती हो बहुत ज़्यादा, आप हो भी वैसे। तो उस दिन आप रोई तो हमें भी, हम भी बहुत इमोशनल हो गए थे। फाइनली आपने अच्छी तरह से बेबी को जन्म दे दिया, यही बहुत बड़ी बात है। बाकी बाकी तो अलग रखो, उसको साइड में रखो, जो भी है जैसे भी है। आप जिस तरह से आप घबरा गई थी, जैसे मतलब आप बोल रही थी ना कि क्या होगा कैसे होगा और मैं कैसे मतलब कर पाऊँगी नहीं कर पाऊँगी, झेल पाऊँगी नहीं झेल पाऊँगी, मैं तो रोने लग जाऊँगी, ऐसे कुछ करके। तो ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आपने जैसे बताया था ये वाली वीडियो में, मैंने अच्छे से आपने अपने बेबी को जन्म दे दिया था। तो ये बहुत होता है ना यादगार मोमेंट होता है ये कि जब आप वो ऐसे कुछ कर रहे हो, बेबी को जन्म दे रहे हो, तो मतलब कहीं ना कहीं बंदा इमोशनल हो ही जाता है। लेकिन आपने जो हिम्मत दिखाई है वो काबिल तारीफ है, हैट्स ऑफ यू एंड बहुत अच्छा लगा। तो मैं क्या ही कहूँ, जो मैंने सपना देखा था वो मैं आप लोग को शेयर करी थी और अपने आ, अपने सभी दोस्तों को भी शेयर करी थी। दोस्तों ये बहुत खुशी की बात है, हम भी चाहे मेरे जैसे और भी ब्लॉगर ब्लॉगर हैं जो आपको देख के इंस्पायर हुए और अभी भी वो स्ट्रगल कर रहे हैं, मेरी तरह <laughs> स्ट्रगल कर रहे हैं और वीडियोस बना रहे हैं। तो दोस्तों अभी आपको जाते जाते इतना कहूंगी, बहुत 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 ज़्यादा बधाइयाँ। और हो सकता है मेरा सपना सच भी हो सकता है, ये तो बाद में ही पता चलेगा। तो अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बाय बाय।